Everyone, my name is Manisha Bairagi, welcome to MLT Education Point. आज हम बात करते हैं एक नए पैरासाइट Ascaris Lumbricoides के बारे में। इससे पहले हमने बहुत से पैरासाइट के बारे में पढ़ा है, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ इम्पोर्टेंट पैरासाइट जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। तो आज हम बात करते हैं इसके बारे में, Ascaris Lumbricoides के बारे में, ठीक है। ये पैरासाइट भी वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, यानी कि पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है। नाम तो आपने सुना ही होगा, Ascaris Lumbricoides, ठीक है। एस्केरिस यानी कि मतलब कि मीन्स होता है इंटेस्टाइन, और लुम्ब्रिकोइड्स यानी कि आपके इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन जो होता है, इंटेस्टाइन में ऑब्स्ट्रक्शन कर देता है, आपके पूरे ब्लड में, ब्लड में भी फैल जाता है, लीवर में भी, सबके अंदर, ठीक है। आगे डिस्कस करेंगे इसके बारे में। और it is also known as round worm, ठीक है, यानी कि जैसे कि हिक हुक वॉर्म होता है, ठीक है, हुक वॉर्म जैसे कि एनकाइलोस्टोमा डिओडिना पैरासाइट है, ठीक है, उसे हम हुक वॉर्म कहते हैं। ये क्या है, निमेटोड्स है। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, निमेटोड्स, ठीक है। एग्जाम्पल दिया मैंने अभी किसका, एनकाइलोस्टोमा डिओडिनम का, तो वो भी क्या है, निमेटोड्स है। डिफरेंस इतना सा है कि ये भी निमेटोड्स है, वो भी निमेटोड्स है। इसे हम राउंड वॉर्म कह रहे हैं क्योंकि आपको दिखाई दे रहा है कि इसका शेप कैसा है, राउंड शेप है, ठीक है। वो जो एनकाइलोस्टोमा डिओडिनम होता है, ठीक है, वो भी पैरासाइट, केवल एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ, ठीक है। तो एनकाइलोस्टोमा डिओडिनम को हम हुक वॉर्म कहते हैं, क्यों? क्योंकि यानी कि मान लो इस तरीके का डायग्राम होता है तो इसके ऊपर क्या है, हुक लाइक टीथ होते हैं, ठीक है, इस हुक जैसे दांत होते हैं, इसीलिए उसको हम कहते हैं हुक वॉर्म, ठीक है। इसको राउंड वॉर्म क्यों कह रहे हैं, क्योंकि Ascaris Lumbricoides का शेप कौन सा है, राउंड वॉर्म, राउंड है, ठीक है। तो Ascaris lumbricoides it is also known as round worm, ठीक है। किसके जैसा दिखाई देता है, अर्थवॉर्म, ठीक है। अर्थवॉर्म तो आपने देखा ही होगा, यानी कि जब बारिश होती है तो वो पिंकिश कलर के कीड़े जैसे जो होते हैं वो दिखाई देते हैं, ठीक है, पिंकिश रेडिश पिंकिश करके कलर के दिखाई देते हैं। तो सेम एज it is ऐसा ही स्ट्रक्चर उसका होता है। डिफरेंस इतना सा है इसमें कि ये जो है वो आपको पिंकिश के साथ साथ क्रीमी कलर के, यानी कि हल्के से वाइट वाइट कलर के दिखाई देते हैं, ठीक है। और उसके जैसे ही होते हैं, बिल्कुल लचीले जैसे एकदम, अगर आपने उसको स्पर्श कभी किया हो तो, ठीक है। It is the largest intestinal nematodes, यानी कि जितने भी निमेटोड्स हैं उसमें से इंटेस्टाइनल निमेटोड्स, यानी कि ब्लड निमेटोड्स अलग होते हैं, टिश्यू निमेटोड्स अलग होते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से जो इंटेस्टाइनल निमेटोड्स हैं, यानी कि जिन पैरासाइट से इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन होता है, ठीक है, इंटेस्टाइन उनके हैबिटेट होती है, यानी कि इंटेस्टाइन में जाके उनका डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो उनमें से सबसे लार्जेस्ट कौन सा है, Ascaris Lumbricoides, ठीक है। इंटेस्टाइनल निमेटोड्स में सबसे लार्जेस्ट है Ascaris Lumbricoides. हैबिटेट कहाँ पे प्रेजेंट होता है हमारी बॉडी में, यानी कि कहाँ पे इसका डेवलपमेंट होता है, कहाँ पे इन्फेक्शन जो है वो ज़्यादा फैलने के, हालांकि Ascaris Lumbricoides के कारण हमारे लंग्स भी इफेक्ट हो सकते हैं, एल्वोलाई इफेक्ट हो सकता है, सर्कुलेशन में कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो बट मेनली जो होते हैं इंटेस्टाइनल निमेटोड से, तो इंटेस्टाइन को कोज करेगा, ठीक है। इंटेस्टाइन में कहाँ प्रेजेंट होता है, जेजुनम। इंटेस्टाइन यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट होता है डिओडिनम, जेजुनम और इलियम, ठीक है। तो जो इसके हैबिटेट कहाँ पे होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन के जेजुनम पार्ट में, ठीक है। मार्फोलॉजी की बात करें हम तो मार्फोलॉजी में एडल्ट वोम आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। एक है मेल एडल्ट वोम और एक है फीमेल एडल्ट वोम। साइज इसकी देखते हैं, वैसे तो आपको दिखने में इसके स्ट्रक्चर में डिफरेंस दिखाई दे रहा होगा कि इसकी साइज जो है वो लॉन्ग है और इसकी थोड़ी सी शॉर्ट है, ठीक है। लॉन्ग आपको ऐसे दिख रहा होगा कि ये लॉन्ग है, बट ये क्या है, ये राउंड में है। अगर आप ये कर, इसको सीधा करेंगे तो ये लंबा होगा, ठीक है। ये क्या है, फीमेल है, ये मेल वोम है, ठीक है। तो इसकी लेंथ भी ज़्यादा है और आपको दिखाई दे रहा होगा ब्रॉड, यानी कि इसका डायमीटर भी आपको ये चौड़ा दिखाई दे रहा होगा, ये थोड़ा सा पतला दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो इसकी लेंथ क्या है, थोड़ी सी ब्रॉड है, इसकी सॉरी लेंथ जो है थोड़ी सी लॉन्ग है, डायमीटर इसका ब्रॉड है यानी कि ज़्यादा है, उसका डायमीटर यानी कम है, यानी कि ये पतला है और शॉर्ट है, ठीक है। देन किससे, फीमेल वॉर्म से। आइए इसमें देख लेते हैं। Round in shape and taper both end, यानी कि शेप तो दोनों का राउंड ही है, ठीक है। हालांकि यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, इधर से भी राउंड है, इधर से भी राउंड है, ठीक है। शेप तो इनका राउंड ही है दोनों का, बट डिफरेंस इतना सा है कि इनकी लेंथ में थोड़ा सा कम, लेंथ जो है वो फीमेल की ज़्यादा है, मेल की कम है, और डायमीटर का। और इसके टेपरिंग एंड, यानी कि आपको जो एंड दिखाई दे रहा होगा इस तरीके, एक तो इस तरीके का एंड होता है ये नुकीला एंड, ठीक है, और एक ये टेपरिंग एंड यानी कि अंदर धंसा हुआ एंड होता है, ठीक है। यहाँ से दिख रहा होगा इन सब के एंड जो है वो एक जैसे हैं, ठीक है। Both end and a longer than male worm, यानी कि फीमेल वोम जो होता है वो लॉन्गर होता है किससे, मेल वोम से। ये मैंने आपको बता ही दिया है। लेंथ इसकी होती है 25 टू 40 सेंटीमीटर, इसकी लेंथ जो है वो टोटली कितनी है, 25 से 40 सेंटीमीटर, ठीक है। और मेल वोम की कितनी है, 15 से 25 सेंटीमीटर, ठीक है। डायमीटर कितना है, 5 मिलीमीटर, यानी कि 5 एम एम जो है इसका फीमेल का डायमीटर है, और 3 टू 4 एम एम जो है वो मेल वोम का डायमीटर है। आगे आएगा बता दूंगी। Vulva open at the anterior end and middle third of the body curved vulvar waist, यानी कि आपको दिखाई दे रहा होगा, मैंने यहाँ पे लिखा है वल्वर वेस्ट, यानी कि ये वल्वा, यानी कि ये जो ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, इसके एंड में यानी कि इसके मिडिल पार्ट में, ठीक है, मिडिल थर्ड यानी कि इसका मिडिल थर्ड पार्ट जो है और एंटीरियर एंड जो है, ठीक है, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, वल्वा प्रेजेंट है, जिसे हम कहते हैं वल्वर वेस्ट। ये वल्वा यहाँ पे क्या होता है, कॉपुलेशन, यानी कि जब इंटेस्टाइन में एडल्ट वोम का फॉर्मेशन होता है तो मेल वोम और फीमेल वेल का कॉपुलेशन यानी कि सेक्सुअल अटैचमेंट जब इनका होता है तो उसमें मेन रोल किसका होता है, वल्वा का होता है, ठीक है। ये क्या है, सेक्स ऑर्गन है किसका, फीमेल वोम का। फीमेल वोम का सेक्स ऑर्गन कौन सा है, वल्वर विस्ट। और एडल्ट वोम में क्या प्रेजेंट होता है, मेल वोम में टू कॉपुलरी स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जो क्या करते हैं कॉपुलेशन में, यानी कि जब सेक्सुअल अटैचमेंट होता है तो उस वक्त मेन रोल इसमें किसका होता है, इस कॉपुलेटरी स्पिक्यूल्स जो प्रेजेंट है इनका होता है। और फीमेल वोम में ये वल्वा जो प्रेजेंट है, वल्वर विस्ट, ठीक है, जिसे हम कह रहे हैं, ये यहाँ से इनका सेक्सुअल अटैचमेंट होके ये मैच्योर होते हैं, ठीक है। उसके बाद मेल वोम में देखिए अगर हम बात करते हैं, सॉरी एक और ये मैच्योर फीमेल प्रोड्यूस 2 लाख एक डेली, यानी कि जब हमारे बॉडी के अंदर इंटेस्टाइन में जाके ये एडल्ट वोम का फॉर्मेशन हो जाता है और फीमेल वोम जो है वो मैच्योर हो जाती है। मैच्योर होने के बाद डेली ये फीमेल वोम कितने 2 लाख एग जो है वो रिलीज़ करती है और इन्हीं एग के द्वारा हम मैन को अदर, जैसे कि मान लो कि किसी को, किसी के अंदर ये पैरासाइट इंटर हो गया है, ठीक है, उसने पैरासाइट को स्वेलो आउट कर लिया, सॉरी एग को स्वेलो आउट कर लिया है और इंटेस्टाइन में जाके इनका डेवलपमेंट हो गया है। डेवलपमेंट होने के बाद फीमेल वोम क्या हो गई है, मैच्योर हो गई है। मैच्योर होने के बाद क्या होगा, ये क्या करेगी, एग रिलीज़ करेगी। वो एग रिलीज़ होंगे किसके थ्रू, फीसेस के थ्रू, ठीक है, फीसेस के थ्रू रिलीज होंगे। फीसेस में जाने के बाद जब वो इन्वायरमेंट में चले जाएंगे, ठीक है, इन्वायरमेंट में जाने के बाद मान लो कोई फूड में ये मिल गया, कोई चीज़ के कंटामिनेटेड फूड हो गया है वो, ठीक है, वाटर में चला गया, किसी मिट्टी में चला गया, ठीक है, और उसी के द्वारा मैन को इन्फेक्शन हो जाता है। जब लाइफ साइकिल पढ़ेंगे तो डिटेल में समझ में आ जाएगा, ठीक है। मेल वोम का हमने देख ही लिया है, 15 से 25 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है और डायमीटर इसका 3 टू 4 mm होता है, ये मैंने बता दिया है। टेल एंड is curved, यानी कि जो इसका टेल एंड जो होता है, ठीक है, लास्ट का वो क्या होता है, थोड़ा सा कर्व्ड होता है इस तरीके से। और लास्ट में क्या प्रेजेंट होता है, टू कॉपुलेटरी स्पिकुल्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि क्या है, ये इसका सेक्सुअल ऑर्गन है, ठीक है, जो कॉपुलेशन के समय जो होता है वो कॉपुलेशन जो है इनके द्वारा होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं एग की, ठीक है। मैंने अभी बताया कि फीमेल एग जो, ये फीमेल वॉर्म जो होता है वो एग रिलीज करती है, ठीक है। तो एग जो है वो इसमें दो टाइप्स के होते हैं, एक तो होता है फर्टिलाइज एग और एक होता है अनफर्टिलाइज्ड एग, ठीक है। तो हम अब हम बात करते हैं एग के बारे में। हम्म, तो इसमें एग जो होता है वो दो टाइप्स का होता है, एक तो होता है फर्टिलाइज्ड एग, वो एक होता है अनफर्टिलाइज्ड एग। फर्टिलाइज्ड एग नाम से समझ में आ रहा है कि वो फर्टिलाइज्ड हुआ हुआ है, और अनफर्टिलाइज्ड यानी कि वो फर्टिलाइज्ड नहीं हुआ है। यानी कि जब मेल और फीमेल वॉर्म का कॉपुलेशन जब होता है, सेक्सुअल अटैचमेंट जब होता है इंटेस्टाइन में जाके, तो उस वक्त क्या होता है, अगर फीमेल वॉर्म के द्वारा वो एग जो होता है उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, जो एग वो रिलीज़ करती है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है, तो अगर वो फर्टिलाइज्ड होके फिर रिलीज होते हैं, ठीक है, फर्टिलाइज्ड होके फिर रिलीज होते हैं तो वो हो गया फर्टिलाइज्ड एग। और अगर किसी किसी कंडीशन में कभी-कभी होता है कि वो फर्टिलाइज नहीं हो पाते हैं और देन रिलीज हो जाते हैं फीसेस के थ्रू, ठीक है, तो वो फर्टिलाइज्ड हुए ही नहीं है तो उन्हें हम क्या कहेंगे, अनफर्टिलाइज्ड एग, ठीक है, ओवम लिख दिया, सॉरी एग, अनफर्टिलाइज्ड एग।
हम्म, अब यहाँ पे देखते हैं ये फर्टिलाइज्ड एग, यानी कि ये कि इसका शेप कौन सा होता है, राउंड शेप आपको यहाँ डायग्राम में दिखाई दे रहा होगा। आपको इसमें कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको हर वर्ड इसका जो है वो डायग्राम के द्वारा समझना है। क्लियरली डायग्राम से आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। लेंथ इसकी कितनी होती है, 60 टू 75 माइक्रोमीटर, ठीक है। लेंथ कितनी है, 60 टू 75 माइक्रोमीटर। ब्रेड्थ कितनी है, फोर्टीन, अ, फोर्टी टू फिफ्टी माइक्रोमीटर, ठीक है। बाइल स्टेन ब्राउनिश कलर, यानी इस-, इसका कलर जो होता है जब हम बाइल स्टेन करते हैं तो इसका कलर कौन सा दिखाई देता है, ब्राउनिश कलर का दिखाई देता है, ठीक है। ये एक भी हमें ब्राउनिश कलर का ही दिखाई देगा जब हम बाइल स्टेन करेंगे। उसके बाद surrounded by thick translucent shell with an outer albumin coat, ठीक है। यानी कि जो आउटर कोट जो इसकी बनी हुई है ये, ठीक है, ये क्या है, थिक है, मोटी है, बट ट्रांसल्यूसेंट है, ठीक है। ट्रांसल्यूसेंट है यानी कि इसमें दिखाई तो देता है लेकिन कम दिखाई देता है इतना आर पार, ठीक है। आउटर कोइट होती है, ये कोइट जो होती है किसकी बनी हुई होती है, ये शेल, ये दीवार जो बनी हुई है ये किसकी बनी होती है, एल्बुमिन की, तो इसे क्या कहते हैं, एल्बुमिनस कोइट या एल्बुमिन कोइट, ठीक है। Outer thick shell, uh, translucent albumin coat होती है इसमें, और इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, ओवम प्रेजेंट होता है। और ये ओवम क्या होता है, लार्जर होता है, क्योंकि ये क्या है, फर्टिलाइज्ड एग है, इसलिए ये ओवम जो है वो क्या होगा, लार्जर होगा, ठीक है। देन किससे, अनफर्टिलाइज्ड एग से, ठीक है। नोन एज डीकोर्टिकेटेड एग, यानी कि इसको हम डीकोर्टिकेटेड एग भी कहते हैं। किसको, फर्टिलाइज्ड एग को। क्यों, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि ये आउटर कोट जो होती है इसकी क्या हो जाती है, हट जाती है, यानी कि जो एल्बुमिन की कोट हट जाती है तो ये क्या होगा, केवल ओवम बच जाएगा, जिसे हम क्या कहते हैं, डीकोर्टिकेटेड। डी मतलब कि हटा हुआ और कोर्टिकेटेड यानी कि कोट, यानी कि उसके ऊपर कोट नहीं है, ठीक है। तो डीकोर्टिकेटेड एग इसे हम क्यों कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर ऊपर की दीवार जो है वो हट जाती है, ठीक है। कंटेन अनसेगमेंटेड ओवन, यानी कि इसके अंदर क्या है, ओवम तो प्रेजेंट है बट ये क्या है, अनसेगमेंटेड है, यानी कि अनसेगमेंट यानी कि इसमें इस तरीके जो सेप्टम बने हुए होते हैं ना वो नहीं होते हैं, ठीक है। इनके अंदर वो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैच्योर होता है, डेवलपमेंट होता है, एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो वो सेगमेंट इसमें नहीं प्रेजेंट होते हैं, तो ये क्या होता है, अनसेगमेंटेड ओवम इसके अंदर प्रेजेंट होता है। अनफर्टिलाइज्ड एग, अनफर्टिलाइज्ड एग क्या होता है, मैंने आपको बता ही दिया है। In female not fertilize produce, uh, unfertilized egg. यदि फीमेल जो होती है वो फर्टिलाइज नहीं होती है, कॉपुलेशन के समय एग को फर्टिलाइजेशन जो होता है वो नहीं होता है, नहीं प्रोड्यूस करती है अगर फर्टिलाइज्ड एग, तो वो क्या प्रोड्यूस हो जाता है, अनफर्टिलाइज्ड एग प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। लेंथ इसकी कितनी होती है, 80 माइक्रोमीटर। फर्टिलाइज्ड एग से लेंथ जो है, लेंथ जो होती है इसकी ज़्यादा होती है, ठीक है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, 75 टू 80, ठीक है। 55 माइक्रोमीटर जो है उसकी ब्रेड्थ होती है, ठीक है। कंटेन, अ, एट्रोफीड ओवम, यानी कि इसमें क्या होता है, स्मॉल ओवम होता है। इसमें क्या होता है, लार्जर ओवम होता है और इसमें स्मॉल ओवम होता है, इसलिए हम कह रहे हैं एट्रोफीड ओवम, ठीक है।
यानी कि इसका ओवम जो होता है वो क्या होता है, स्मॉल होता है। अब हम बात करते हैं इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, ठीक है। लाइफ साइकिल में जो होता है इसके ये पूरी लाइफ साइकिल जो है वो केवल एक ही होस्ट में कंप्लीट होती है। जैसे हमने प्रीवियस पढ़ रखा है डेफिनेटिव होस्ट और इंटरमीडिएट होस्ट, ठीक है। हमने दो इंटरमीडिएट होस्ट भी पढ़े हैं, first intermediate host, second intermediate host, ठीक है। ये सब मैंने जब पैरासाइट का इंट्रोडक्शन बताया था तो तब मैं बता चुकी हूँ। तो डेफिनेटिव होस्ट यानी कि जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो होता है, ठीक है, तो वो इसमें ये यानी कि पूरी लाइफ साइकिल जो है वो इस केवल मैन के अंदर ही होती है। यानी कि जैसे बहुत सारे में पैरासाइट में ऐसा होता है कि मैन को इन्फेक्शन होता है फिश के द्वारा, ठीक है, फिश के खाने से, तो फिश जो होता है वो इंटरमीडिएट होस्ट होता है या फिर डेफिनेटिव होस्ट होता है या फिर मेन डेफिनेटिव होस्ट होता है या इंटरमीडिएट होस्ट होता है। तो इसमें डेफिनेटिव होस्ट जो होता है वो मेन होता है, इंटरमीडिएट होस्ट इसमें नहीं होता है, ठीक है। इन्फेक्टिव फॉर्म इसका कौन सा होता है, यानी कि इन्फेक्टिव फॉर्म यानी कि मेन जो है वो क्या इंजेस्ट करता है तो उसको उस, उसके द्वारा इन्फेक्शन होता है। यानी कि एम्ब्रियोनेटेड एग जो अगर वो इन्फ्लक्ड करता है यानी कि खाता है, लेता है किसी भी पानी के द्वारा, कंटामिनेटेड पानी हो गया, फ्रूट्स हो गए, ठीक है, आ, कुछ खाना हो गया, सोइल हो गया, मिट्टी हो गई, ठीक है, तो उसमें अगर वो एम्ब्रियोनेटेड एग प्रेजेंट है विथ कंटेनिंग लार्वा, ठीक है, यानी कि अगर इस एम्ब्रियोनेटेड एग के अंदर लार्वा प्रेजेंट है, ठीक है, रिहेबिलिटी फॉर्म लार्वा अगर इस एम्ब्रियोनेटेड एग के अंदर प्रेजेंट है और ये एम्ब्रियोनेटेड एग अगर कोई पेशेंट जो है वो सॉरी पेशेंट क्या पर्सन इन्फ्लक्ड कर लेता है, खा लेता है, तो उसको इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो मतलब इन्फेक्टिव फॉर्म कौन सा हुआ, एक, क्योंकि मैन को इन्फेक्शन इसके द्वारा हो रहा है, ठीक है। एंट्री कैसे होती है, एलिमेंट्री केनाल के द्वारा। एलिमेंट्री केनाल में हमारा oesophagus, stomach, small intestine large, ये सब एलिमेंट्री केनाल में आते हैं, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम आपने पढ़ा होगा तो आपको अच्छे से पता होगा, ठीक है। उसके बाद लोकेशन यानी कि ये कहाँ पे इसका डेवलपमेंट होता है, हमारे अंदर सबसे पहले कहाँ जाता है, ठीक है। तो इंटेस्टाइन में मैंने आपको बता चुकी हूँ, स्मॉल इंटेस्टाइन के जेजुनम पार्ट में एडल्ट वोम का जो है वो डेवलपमेंट वहाँ पे होता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन यानी कि किस किस के द्वारा जो है वो हमें इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। क्या खाने से हो सकता है, तो सोइल, ठीक है, कंटामिनेटेड सोइल, ठीक है, कंटामिनेटेड ड्रिंक, ठीक है, या फिर वेजिटेबल, ठीक है, कंटामिनेटेड विथ एम्ब्रियोनेटेड एग, ठीक है, यानी कि सोइल ड्रिंकिंग जो भी हम पी रहे हैं, ठीक है, या फिर कोई वेजिटेबल, उसमें अगर एम्ब्रियोनेटेड एग या एम्ब्रियोनेटेड एग के अंदर जो है वो लार्वा प्रेजेंट है, ठीक है, तो हमें क्या होगा, इन्फेक्शन हो सकता है। वरना पानी तो हम पी रहे हैं, फ्रूट्स भी हम खा ही रहे हैं, ठीक है, तो अगर इसमें एग प्रेजेंट है, ठीक है, वो कंटामिनेटेड है इस एग से, एम्ब्रियोनेटेड एग से, तो हमें ये पैरासाइट जो है हमारे इंटर अंदर जो है वो इंटर होगा, लार्वा जो है इंटर होगा, फिर इस तरीके से एग बनेगा। तो वो लाइफ साइकिल की प्रोसेस जो है मैं आपको समझा देती हूँ। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब हम बात करते हैं इसकी लाइफ साइकिल के बारे में कि किस तरीके से फीमेल में और मेल में इसका डेवलपमेंट होता है।
हाँ, अब हम बात करते हैं डिटेल में इसकी लाइफ साइकिल के बारे में। एक कंटेन लार्वा, यानी कि आपको ये पूरी प्रोसेस जब लास्ट में ये लाइफ साइकिल ख़त्म होगी तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो एक कंटेन लार्वा यानी कि हम कोई ऐसा खाना खा रहे हैं, ऐसा पानी पी रहे हैं जो कि कंटामिनेटेड है किससे, एग से, यानी कि उस खाने के अंदर, उस पानी के अंदर, उस मिट्टी के अंदर जो ये एग प्रेजेंट है और इस एग के अंदर क्या प्रेजेंट है, लार्वा प्रेजेंट है, ठीक है, क्लियर है। अब क्या हुआ, ये हमने पानी भी पी लिया, यानी कि यानी कोई ऐसा पानी पी लिया, कोई मिट्टी ऐसी खा ली, ठीक है, जिसमें एग कंटेंट है, तो अब वो इंजेशन बाय मैन, यानी कि मैन ने उसको खा लिया है। मैं साथ साथ में इसके सिम्टम्स भी बताते जाऊंगी, तो आप वो ध्यान में रखना, ठीक है। इंजेशन बाय मैन, मैन को इंजेशन, मैन मतलब मैन जो है जब वो खा लेता है, ठीक है, तो मैन के अंदर वो जाने के बाद, एग जाने के बाद क्या होता है कि हम कहाँ जाएगा, सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि इसकी पोर्टल एंट्री कहाँ होती है, कहाँ से होती है, एलिमेंट्री केनाल से, यानी कि इसोफेगस के द्वारा वो स्मॉल स्टमक में, स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, ठीक है। तो इसकी लोकेशन भी मैंने इंटेस्टाइन ही बताई थी। तो इंजेक्शन बाय मैन यानी कि मैन के इंजेक्शन करने के बाद वो कहाँ चला गया है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, यानी कि उसके स्टमक में चला गया है, ठीक है। और लार्वा रिलीज, यानी कि ये लार्वा अभी तक किसके अंदर था, एग के अंदर। जैसे ही इंटेस्टाइन के अंदर जाएगा वो एग क्या करेगा, उस लार्वा को रिलीज कर देगा इंटेस्टाइन के अंदर, है ना। मैन की इंजेक्शन करने के बाद में, ठीक है, वो कहाँ चला जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। और अभी तक एग के अंदर लार्वा प्रेजेंट था, ठीक है। और स्मॉल इंटेस्टाइन में आने के बाद में क्या करेगा, वो लार्वा एग से रिलीज हो जाएगा इन द स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन में आने के बाद क्या होगा, म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है स्मॉल इंटेस्टाइन को, उसको वो लार्वा क्या करेगा, पेनिट्रेट करने की कोशिश करेगा, और पेनिट्रेट करने के बाद में वो चला जाएगा कहाँ पे, सर्कुलेशन में, ठीक है। अब इंटेस्टाइन में अगर वो आया है, ठीक है, तो उस लार्वा के द्वारा क्या होता है, इंटेस्टाइन में भी इन्फेक्शन हो सकता है, तो ठीक है, लॉस ऑफ एपेटाइट हो, यानी कि भूख जो है वो नहीं लगने लग जाती है, या फिर अगर ज़्यादा मात्रा में जो है वो एग रिलीज, सॉरी एग क्या एग होते हैं, एग अगर ज़्यादा हैं, ठीक है, लार्वा रिलीज हो गया है, तो वो क्या करेगा, उस चीज़ को क्या करेगा, वहाँ से पैक्ड कर देगा इस तरीके से, यानी कि जैसे इस तरीके से, तो वो लार्वा इस तरीके से अगर बीच में आ गया, ठीक है, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, ऑब्स्ट्रक्शन होने लग जाएगा, ठीक है, ऑब्स्ट्रक्शन होने लग जाएगा, या फिर लॉस ऑफ एपेटाइट यानी कि भूख नहीं लगने लग जाएगी। तो ये सिम्टम्स आपको यहाँ पे शो होंगे अगर आपके इंटेस्टाइन में वो है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, वो पेनिट्रेट करेगा आपके इंटेस्टाइन को, उसके बाद चला जाएगा कहाँ पे, सर्कुलेशन में, ठीक है। सर्कुलेशन में जाने के बाद में वो क्या होगा, लीवर में जाएगा, यानी कि अभी तक वो कहाँ पोर्टल सर्कुलेशन में है, ठीक है। सर्कुलेशन में, पोर्टल सर्कुलेशन के बाद में वो लीवर में जाएगा, लीवर से वो जाएगा हार्ट के पास, ठीक है, और राइट साइड से वो चला जाएगा कहाँ पे, पल्मोनरी सर्कुलेशन में, ठीक है। कहाँ आ गया है सर्कुलेशन, लीवर में चला गया, हार्ट के पास गया, हार्ट से राइट साइड से होते हुए वो कहाँ चला गया, पल्मोनरी सर्कुलेशन में। पल्मोनरी सर्कुलेशन में जाने के बाद जो कैपिलरी होती है उसको क्या करेगा, उस वॉल को, कैपिलरी वॉल को वो ब्रेक डाउन करेगा, ठीक है।
कहाँ पे जाने के बाद पल्मोनरी सर्कुलेशन में, ठीक है। पोर्टल सर्कुलेशन वो से वो कहाँ आ गया है, पल्मोनरी सर्कुलेशन में। तो वो कैपिलरी वॉल को क्या करेगा, ब्रेक डाउन करके कहाँ चला जाएगा, लंग्स में, ब्रोंकाई में और ट्रिंकिया, ट्रेकिया में, ठीक है। तो अब वो क्या करेगा, उस कैपिलरी वॉल को पेनिट्रेट करके निकल रहा है, यानी कि ब्रेक डाउन करके निकल रहा है, तो उसके कारण क्या हो सकता है, इंटरनल ब्लीडिंग भी हो सकती है, ठीक है। तो इंटरनल ब्लीडिंग आपको इसमें देखने को मिल सकती है, यह भी एक सिम्टम्स है, ठीक है। उसके बाद लंग्स, ब्रोंकाई और ट्रेकिया, ठीक है। और अगर लंग्स में वो गया है तो निमोनिया भी हो सकता है, ठीक है, निमोनिया भी एक सिम्टम्स है, ठीक है। तो लंग्स को इफेक्ट करेगा, ब्रोंकाई को भी कर सकता है, ट्रेकिया को भी इफेक्ट कर सकता है। तो Ascaris Lumbricoides जो है वो सबसे लार्जेस्ट इंटेस्टाइनल निमेटोड्स तो है, लेकिन ये अगर आपकी बॉडी में अगर इंटर हो गया तो आपके मोस्टली सारे ऑर्गन को इफेक्ट कर सकता है, ठीक है। हार्ट से होके हुआ आया है, हार्ट से होते हुए आया है तो हार्ट को भी कर सकता है, सेल को कर सकता है, आर्टरी को कर सकता है, ठीक है, लीवर को कर सकता है, इंटेस्टाइन को तो कर ही रहा है, ठीक है, लंग्स को भी कर सकता है, ब्रो-, ब्रोंकाई को कर सकता है, ट्रेकिया को कर सकता है। उसके बाद ब्रोंकाई से होते हुए फिर वो कहाँ चला जाएगा, लैरिंग्स और फेरिंग्स में, ठीक है। लैरिंग्स और फेरिंग्स में जाने के बाद में वो दोबारा स्वेलो आउट कर लिया जाएगा और स्वेलो आउट करने के बाद में कहाँ आएगा, इनरिच इन इंटेस्टाइन, ठीक है। वापस से वो कहाँ आएगा, लैरिंग्स फेरिंग्स से होते हुए वो फिर एसोफेगस में चला जाएगा, एसोफेगस से फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके चल, रिच हो जाएगा, वहाँ पे रहेगा। स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने के बाद वो उसका डेवलपमेंट होगा किस में, एडल्ट वोम में। एडल्ट वोम यानी कि male adult worm and female adult worm, ठीक है। मेल एडल्ट वोम और फीमेल एडल्ट वोम में डेवलपमेंट उसका होने के बाद में दोनों में कॉपुलेशन होगा। कॉपुलेशन होने के बाद में जो फीमेल एडल्ट वॉर्म जो है वो क्या करेगी, एग रिलीज करेगी। और मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि एक बार में यानी कि डेली जो है वो, अ, फीमेल एडल्ट वॉर्म जो है वो कितने एग रिलीज करती है, दो लाख एग जो है वो रिलीज करेगी इन द इंटेस्टाइन, ठीक है। और वो एग जो बने हैं वो एग जो है वो फीसेस के थ्रू यानी कि जिस भी मैन के अंदर किसी पर्सन के अंदर है तो वो फीसेस के द्वारा जो है वो एग जो है वो रिलीज़ हो जाएंगे एनवायरनमेंट में, ठीक है। एनवायरनमेंट में रिलीज़ होने के बाद उनका डेवलपमेंट होगा सोइल के अंदर, फिर वो वाटर में भी जा सकते हैं, वेजिटेबल में भी जा सकते हैं, ठीक है। और वही वेजिटेबल या फिर सोइल या पानी पीने से या कोई ऐसे ड्रिंकिंग वाली चीज़ जो वो पीने से जो है अगर उसमें एक जो है वो कंटेन है, ठीक है, तो आपको उससे इन्फेक्शन हो सकता है। और इसी तरीके से ये लाइफ साइकिल जो है वो रिपीट हो जाएगी, ठीक है। तो आई होप आपको लाइफ साइकिल अच्छे से समझ में आ गई होगी। मैंने इसके, अ, ये सिम्टम्स भी आपको साथ में बता दिए हैं कि लॉस ऑफ एपेटाइट हो सकता है, निमोनिया हो सकता है, ठीक है, फीवर आ सकता है। उसके बाद मैंने और क्या बताया, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे, अ, सिम्टम्स जो है वो उसके साथ देखने को मिल सकते हैं। अब हम बात करते हैं लैब डायग्नोसिस के बारे में। इसके डायग्नोसिस के लिए ज़्यादा कुछ भी नहीं है, बाय स्टूल एग्जामिनेशन हम करते हैं, फीसेस के द्वारा रिलीज़ हो रहा है तो स्टूल एग्जामिनेशन ही होगा।
और स्टूल एग्जामिनेशन में हम सलाइन माउंट करते हैं, आयोडीन वेट माउंट करते हैं, या फिर सेडिमेंटेशन टेक्निक भी होती है, फ्लोटेशन टेक्निक होती है। तो इन सब टेक्निक के द्वारा हम क्या करते हैं, इस एग को डिटेक्ट करेंगे। और अगर एडल्ट वोम हमें डिटेक्ट करता है तो एडल्ट एडल्ट वोम जो होता है वो कभी-कभी हमें इन स्टूल में भी, स्टूल में और स्पुटम में भी देखने को मिल सकता है बाय नेक डाई, ठीक है। नेक डाई भी हम कभी-कभी, हमेशा नहीं देख सकते हैं, बट कभी-कभी देखने को मिल सकता है, ठीक है। सीरोलॉजी टेस्ट अगर हम लगाते हैं तो उसके लिए एलाइजा लग सकता है, आईएफए टेस्ट लग सकता है, इनडायरेक्ट हीमोएग्लूटिनेशन टेस्ट और इनडायरेक्ट फ्लोरोसेंस एंटीबॉडी टेस्ट, ठीक है। तो ये टेस्ट इसके लिए लग सकते हैं और लगाने सॉरी ये टेस्ट इसके लिए लगा के हम इसे डिटेक्ट कर सकते हैं। और इसके द्वारा डिसीज़ कौन सी होती है, तो एस्केरियासिस, ठीक है। एस्केरियासिस डिसीज़ होती है किसके द्वारा, एस्केरिसिस, Ascaris Lumbricoides के द्वारा, ठीक है। ये एक राउंड वॉर्म है, निमेटोड्स है, ठीक है। ये क्लियर Ascaris Lumbricoides जो है हमारा आ, हो गया है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.